हेलो स्टूडेंट्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका career couch with Shubhankar show में। तो स्टूडेंट्स, एवरी वीक हम आपके सामने कुछ नए गेस्ट और कुछ न्यू टॉपिक्स के साथ आपको गाइड करते हैं और ऐसे ही गाइड करते करते हम बहुत सारे एपिसोड्स और बहुत सारे टॉपिक्स कवर कर चुके हैं। लेकिन आज हमारे शो में एक ऐसे गेस्ट नहीं, ऐसे होस्ट है जो कि आप बहुत अच्छे से उनको जानते हैं करियर काउच के माध्यम से, और ऐसे ही नहीं दूसरे चैनल में भी वो एक बहुत ही पॉपुलर सेलिब्रिटी फेस है। तो जी हाँ, मैं और किसी की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ ShubhankarBhattacharya के, जो कि इस Career Couch with Shubhankar के होस्ट है और डायरेक्टर भी है। तो स्टूडेंट्स, कई साल से, आज करीबन डेढ़ साल से जो है हम लोग खाली इस शो के माध्यम से नहीं, काफ़ी सारे स्कूल्स और कॉलेजेस के माध्यम से भी स्टूडेंट्स से जुड़े हुए हैं, पेरेंट्स से भी जुड़े हुए हैं और हमें पता चला है बहुत अच्छे से कि स्टूडेंट्स किन-किन समस्या से जूझ रहे हैं और यही नहीं, टीचर्स भी क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस कर रहे हैं और पेरेंट्स भी कैसे डिफरेंट डिफरेंट प्रॉब्लम्स के साथ आगे बढ़ रहे हैं। हम लोगों ने बहुत ही अच्छे से इंडिविजुअल लेवल में, वन ऑन वन लेवल में चर्चाएँ की, स्टूडेंट्स के समस्याओं को समझा और हमें समझ में आया कि वो लोग किस जगह पे अपनी समस्या से लड़ रहे हैं। तो आज कुछ इन्हीं चर्चाओं के साथ हम लोग आगे इस शो में शुभांकर जी के साथ थोड़ा वार्तालाप करेंगे कि कैसे हम लोगों ने इन समस्याओं को जाना और पहचाना और इनके ऊपर काम किया। तो जी हाँ, चलते हैं ShubhankarBhattacharya जी के साथ Career Couch with Shubhankar में। शुभांकर जी, स्वागत है आपका अपने ही शो में Career Couch with Shubhankar में।
Thank you Shimul. Actually आज के दिन में दोस्तों ये जो एपिसोड है इसका नाम होना चाहिए Career Couch with Shimul, क्योंकि आज मैं खुद इसमें होस्ट होकर बुलाया गया हूँ। तो बहुत अच्छा लग रहा है शिमुल, और आप उस कुर्सी पे बहुत अच्छी लग रही है, मुझे कहना चाहिए। और जिस प्रकार से आपने शो शुरू किया इससे मुझे अपनी नौकरी खतरे में दिख रही है। खैर,
मुझे आज बहुत ही अच्छा लग रहा है। आज एक ऐसा दिन है जहाँ पे मैं आपसे ढेर सारी बातें कर सकती हूँ और आई थिंक लोगों को भी समझ में आएगा हु इज ShubhankarBhattacharya.
बिल्कुल।
तो जी हाँ, ये जो ShubhankarBhattacharya नाम है ये कई सालों से एक मीडिया में एक जाना पहचाना नाम है और, अ, रिपब्लिक टीवी में अर्नब गोस्वामी बोलिए, मानक जी बोलिए, न्यूज़ 24 में या फिर कोई भी नेशनल न्यूज़ चैनल में आप अक्सर दिखते हैं। लेकिन उसी के साथ एक करियर रिलेटेड शो में Prime Tv के साथ कैसे जुड़े हैं आप? आई थिंक लोग भी ये जानना चाहते हैं।
हाँ, श- अ, शिमुल, अ, बहुत सही बात कही आपने कि हाँ, मीडिया से मेरा जो ताल्लुक है वो काफ़ी पुराना है और अ, पिछले तकरीबन दस साल से मैं जुड़ा हुआ हूँ और अ, मैंने अपनी बातें कई तरीके से रखी। पहले मैं पॉलिटिकली जुड़ता था और कई डिबेट्स में आप मुझे देख सकते हैं, हर एक चैनल पे ज़्यादातर सारी अ, मैंने नेशनल चैनल्स मैंने कवर किए हैं। अ, ये बात है एक्चुअली Prime Tv के जो एमडी साहब हैं doctor Rishabh, so doctor Rishabh जो हैं वो हमारे बहुत अच्छे मित्र भी हैं। तो एक चर्चा के दौरान में मेरा चैनल में आना होता है और अचानक एक बात निकल के आती है कि कोई अगर एक कार्यक्रम हम यहाँ पे करें तो उस कार्यक्रम को हम कैसे चलाएंगे। तो एक आइडिया, एक कंसेप्ट दिमाग में था, क्योंकि मेरी एक रुचि जो है एजुकेशन से हमेशा से रही। उसका कारण ये था कि मेरी मदर जो है वो इकोनॉमिक्स के अब तो रिटायर्ड लेक्चरर हैं, वो लेक्चरर थी, तो नेचुरली एजुकेशन से जो मेरा जो ताल्लुक था वो बचपन से ही था। मैंने लोगों को पढ़ते पढ़ाते बहुत देखा और एक समय ऐसा आया कि जब मैं खुद भी ट्यूशन लिया करता था, मैंने भी पढ़ाना शुरू किया था। बंगालीज जो होते हैं शिमुल, वो आ, आपको पता है एजुकेशन से बहुत ज़्यादा जुड़े रहते हैं और कहीं ना कहीं पढ़ना पढ़ाना ये सब लगा ही रहता है।
बहुत ज़्यादा।
और दोस्तों आपको मैं बता दूं, आपके साथ जो शिमुल मैम जो बैठी हुई ये भी मुझसे ट्यूशन पढ़ चुकी है। <laughs> तो जी, तो एजुकेशन से जो ताल्लुक रहा कहीं ना कहीं बचपन से शुरू हो चुका था। लेकिन एक और कारण है, सिर्फ बात एजुकेशन से जुड़े होने की नहीं होती है, या कहीं ना कहीं लगता है जो wholesome education है शिमुल, वो कमी है, वो उसमें आज भी एक बहुत बड़ी कमी दिखाई दे रही है।
यस, कमी।
अगर कमी नहीं होती तो क्या वाकई हमारे देश में एनईपी लाने की जरूरत पड़ती? Changes are inevitable, no doubt, यानी बदलाव जो है उसकी जरूरत आन पड़ती है, बदलाव होने चाहिए। लेकिन साथ ही साथ एक प्रश्न ये भी आता है कि बदलाव होने कैसे चाहिए। इस प्रश्न से हम लोग बहुत ज्यादा अपने आप से जूझते रहे। माँ बाप को आज भी दिन में ये नहीं समझ में आता कि बच्चों को अगर हम दिशा निर्देशन दें तो कैसे दें। जो पेरेंट डॉक्टर होते हैं वो तो सिर्फ मेडिकल के बारे में ना बता सकते शिमुल।
यस,
वो अगर पेरेंट अचानक बच्चे को अगर बताएं कि भाई एक्टर कैसे बनना है, तो आप भी हंसेंगी कि ये नहीं हो सकता भाई, क्योंकि जिस चीज से जिस बंदे का ताल्लुक होता है वो उसी माइंडसेट में डेवलप होता है। फिर वो कोशिश करता है कि अगले में भी अगर वो खुद सक्सेसफुल है तो वो चाहता है कि उसका बच्चा भी उसी के लाइन में सक्सेसफुल हो। एक डॉक्टर हमेशा चाहता है कि उसके प्रोफेशन को जो उसका बेटा आगे बढ़ाए या उसकी बेटी आगे बढ़ाए।
लेकिन क्या हम लोग सोचते हैं शिमुल कि वो जो बच्चा है उसके मन में खुद की क्या एक, एक सपने होंगे, वो खुद कुछ और शायद बनना चाहता होगा, उसको शायद मेडिकल में जाना ही ना हो, उसको शायद इंजीनियर बनना ही ना हो, तब क्या करेंगे? तो इन्हीं सब बातों को लेते हुए, क्योंकि हमारे देश में, मैं क्या बताऊं, मुझे बोलते हुए बड़ा दुख होता है, हम एक तरफ शिक्षा की बात करते हैं लेकिन यहाँ पे हर चीज आज ब्रांडिंग के साथ जुड़ गई है शिमुल।
जी हाँ।
क्या ये दुख की बात नहीं है कि एक शहर होता है कोटा,
जी।
लोगों को कोटा अपने बच्चों को भेजना वो एक सपना बन जाता है। क्यों एक सपना है भाई? वहां भी तो क्या है, वहां भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स ही ना है, करोड़ों का बिजनेस होता है, लेकिन अंततः क्या सिलेक्शन होगा दो या तीन परसेंट बच्चों का, सत्तानवे प्रतिशत बच्चे वो मायूस हो जाते हैं।
हाँ।
उनके लिए क्या हम लोगों ने कुछ सोचा कि उनके लिए प्लान भी क्या होगा? यही सब सोच के साथ हम लोग आगे बढ़े थे शिमुल। और आपको याद होगा एक दिन हम लोग एक चाय पे चर्चा की हम लोगों ने, जहां कई लोग हम लोग एक साथ बैठे, फिर आपने भी एक सजेशन दिया। दोस्तों शिमुल जी जो हैं ये एक बहुत लंबे समय से, शायद मुझसे भी ज़्यादा लंबे समय से एजुकेशन प्रोफेशन से जुड़ी हुई हैं। मैं तो बीच में मीडिया में, मैं कई और प्रोफेशंस में साथ में रहा हूँ, लेकिन आपने शुरुआत शायद पूरे मीडिया को लेके किया था और आपने मुझे वो जो जिसको मैं कहूँ कि आपने वो आत्मबल मुझे दिया, आपने मुझे वो सोचने पे मजबूर किया कि ऐसा एक कार्यक्रम लाया जा सकता है।
जी। जी।
एंड रेस्ट इज हिस्ट्री.
जी शुभांकर जी बिल्कुल, अ, क्योंकि जब हम लोगों ने ये चर्चा की, मेरी जो एक्सपीरियंस है वो डोमेस्टिक स्टूडेंट्स के साथ है, लेकिन आई थिंक काफ़ी सालों से आप इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के साथ जुड़े हुए हैं, उनके इंटरनेशनल स्टूडेंट्स डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ जुड़े हुए हैं। तो मेरा यही था कि एक क्यों नहीं दोनों मिलके और एक टीम मिलके कुछ ऐसे बनाया जाए जो यहाँ के स्टूडेंट्स के बेनिफिट में हो।
जी जी।
क्योंकि जब भी हम बात करते हैं, जैसे कि आपने इतनी देर में बोला, it is everything about mindset, कि एक पेरेंट्स के दिमाग में ये बैठ गया है कि मेरा बच्चा अगर कोटा जाएगा तभी वो सक्सेसफुल होके बाहर आएगा, but that is not a fact, right?
Exactly. जी। Exactly, बिल्कुल सही बात है।
अल्टीमेटली एक और चीज़ है कि जो ट्वेल्थ पास कर रहा है वो भी एक बच्चा ही है।
हाँ,
तो सबसे पहले मेरा क्वेश्चन है कि एक जो हम बोलते हैं ना वो तो बच्चा है, तो एक किस एज तक हम एक चाइल्ड लेते हैं? क्योंकि जो साइकोलॉजी, चाइल्ड साइकोलॉजी लेके हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, सबसे पहले हमें उसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है।
बहुत अच्छा प्रश्न पूछा आपने शिमुल, बिल्कुल सही बात है। जब हम लोग चाइल्ड साइकोलॉजी की बात करते हैं तो पहले तो ये बात हम नहीं समझ पाते कि चाइल्ड साइकोलॉजी बेसिकली है किस चीज को लेके।
है।
चाइल्ड हम किसे कहेंगे? लीगली हमने एक एज दे दिया कि भाई 18 इयर्स के एज तक जो है उसको हम आ, जो है उसको हम मैच्योर्ड नहीं मानेंगे, उसको हम एडल्ट नहीं लेंगे और वहां तक हम बच्चा समझ के चल सकते हैं। लेकिन क्या ये हकीकत है? तो क्या 20 साल का जो लड़का होता है या लड़की होती है, क्या उसको हम बच्चा नहीं कहेंगे?
माँ बाप के नज़र में जो होता है दोस्तों, वो तो 40 साल का जो बच्चा है, 40 साल का जो आदमी है, वो भी बच्चा ही होता है। मैं आज भी अपनी माता जी की नज़र में मैं आज भी बच्चा हूँ, राइट? तो बच्चे होने की जो है, मैं समझता हूँ कि यहाँ पे जब हम बच्चा कहते हैं तो हम उस बात को समझते हैं कि जब एक बच्चा एक इन्फॉर्म्ड डिसीजन नहीं ले पाता है तो उसको हम बच्चा कहेंगे। यानी सब चीजें जानबूझ करके, हर चीज को एनालाइज करके, एनालिटिकल माइंड से जो बच्चा या जो लड़का या लड़की अपने से एक डिसीजन ना ले पाए और उसको किसी एक्सटर्नल साथ की जरूरत हो, एक गाइडेंस की जरूरत हो, उसको हम बच्चा कहेंगे। और ये जो माइंडसेट है, जब कहते हैं चाइल्ड साइकोलॉजी, शायद उससे कहीं आगे तक जाता है। हम हर रोज जिंदगी को सीखते हैं, कुछ देख के सीखते हैं, कुछ अब्जॉर्प्शन होती है, फेलियर से हम सीखते हैं, गिर पड़े तो हम सीखते हैं, अच्छा ये स्पोर्ट्स था, साइकिल से हम ऐसे गिर पड़े, अगली बार ऐसे करेंगे तो शायद थोड़ी देर तक और रिटर्न कर पाएंगे। धीमे धीमे साइकिल को हम बैलेंस करने लग जाते हैं। जिंदगी भी कुछ इसी तरीके से, गिरते पड़ते अलग अलग अनुभूतियों को करते हुए हम सीखते हैं कि जिंदगी को चलाना कैसे है। ये जितना प्रोफेशन है, ये जितने सपने हैं, ये सब इसी बात पर निर्भर करती हैं कि हमको जिंदगी कैसे चलानी है। आप सक्सेसफुल होना चाहते हैं तो ये करना पड़ेगा। आप कुछ नहीं करना चाहते, एक सिंपल लाइफ जीना चाहते हैं, कोई बात नहीं, वो भी आपकी अपनी चॉइस हो सकती है। सफलता दोस्तों सबके अपने अपनी नजर में अपना अपना एक आयाम होता है, अपना अपना एक मापदंड होता है। लेकिन हर कोई उसको मार्क करे, हर किसी के लिए बेंचमार्क एक हो, ऐसा जरूरी नहीं है। बेंचमार्क सबके अलग अलग है, लेकिन जब हम दूसरे का बेंचमार्क किसी और पर थोपने लगते हैं तो क्या होता है, प्रेशर हो जाता है, क्योंकि वो फॉल्सहुड है, वो जो कंपटीशन है वो फॉल्स कंपटीशन है।
प्रेशर।
और जिसको ये बात ना समझ में आ रही हो वो आज भी एक बच्चा है।
जी हाँ, बिल्कुल ऐसे बहुत समय पे हो चुका है कि माता-पिता को बनना चाहते थे, वो नहीं बन पाए, तो वो चाहते हैं कि उनकी वो इच्छा उनके बच्चे पूरा करें। लेकिन क्या हम बच्चे से पूछते हैं कि वो उसमें इंटरेस्ट है कि नहीं? तो बेसिकली आई थिंक वहीं से शुरू होता है चाइल्ड साइकोलॉजी समझने की। अ, और मुझे याद है कि जब भी हम लोग किसी भी बच्चे से जो Counseling करते, वन ऑन वन Counseling करते, तो हमारा सबसे पहले यही क्वेश्चन होता है कि उसका इंटरेस्ट है किस चीज़ में, और उसके बाद हम उसे गाइड करते हैं।
जी। शिमुल, जानते हैं एक चीज है, मेरा ये पता नहीं क्यों मेरी एक राय है, इंटरेस्ट भी बच्चों को समझना बहुत जरूरी है। कई बार ऐसा होता है कि जो बच्चे होते हैं उनको लगता है, आपने देखा होगा बचपन में आप बच्चे से पूछिए तुम बड़े होकर क्या बनना चाहते हो, तो बच्चा तुतलाते हुए जुबान से कुछ भी बोल देगा, मैं डॉक्टर बनना चाहता हूँ, मैं इंजीनियर बनना चाहता हूँ। और हम लोग सोचते रहे यार ये तो इंजीनियर बनेगा, ये तो डॉक्टर बनेगा। थोड़ा देर और थोड़ा समय बीतता है, उसके बाद बच्चे से आप पूछिए, जब तक बच्चा क्लास फाइव सिक्स में आता है तो कुछ और बोलने लग जाता है।
सेवेंथ एट तक आते आते बच्चा कुछ और बोलेगा। इस तरीके से उसके जो एस्पिरेशंस हैं, उसके जो एम्बिशंस हैं, वो चेंज होती रहती हैं।
जी जी।
क्या हमने सोचा क्यों होती हैं? क्योंकि वो जैसे जैसे लोगों से मिलता जाता है, जिस तरीके के सर्कल, जिस तरीके से कम्युनिटी से वो इंटरेक्ट करता है, जिस तरीके से सोशल एक एटमॉस्फेयर में वो बड़ा होता है, वहाँ पे कंटिन्यूअसली वो जो देख रहा है और जो सुन रहा है उसके माध्यम से उसके मन में एक इंप्रेशन बनता जाता है, उसकी छवि बनती जाती है। कभी-कभी एक अच्छे सक्सेसफुल डॉक्टर को देख लिया, एक बड़ी गाड़ी से उतरा और ये तो लगता है कि अरे मैं डॉक्टर बनूंगा। एक एक्टर को टीवी पे देख लिया, वो तो ये भी कर लेता है, वो भी कर लेता है, मोटरसाइकिल भी चला रहा है, हवाई जहाज भी उड़ा रहा है, दुश्मनों को मार भी रहा है, विलेंस को पीट रहा है और हीरोइंस के साथ रोमांस भी कर रहा है, तो उसको इच्छा बन जाती है कि यार मैं भी एक्टर बनूंगा। तो बच्चे इस प्रकार के कई बार उस बदलाव से गुजरते हैं। अब बात आती है कि फिर उस बच्चे को कब तक समझ में आए या माता-पिता को कब में समझ में आए कि बच्चे में वाकई ये नैक है। इंटरेस्ट एक चीज है और साथ में नैक होना अलग चीज है। What is knack? वो जो इनर जो एक एबिलिटी होती है, जो कैपेसिटी होती है, ये ये बन सकता है, ये बच्चा जो एक्टिंग बहुत अच्छा कर लेता है, इसमें गाना गाने के वाकई गाना बहुत लोग अच्छा गा सकते हैं, लेकिन वो जो हुनर है, अच्छा पिक करने की हुनर है, वो जो शार्पनेस ले लेगा, वो जो वॉइस मॉड्यूलेशन को ले आएगा, उस बच्चे को जब एक अच्छी ट्रेनिंग मिल पाती है, then that becomes his actual ambition which he can actually fulfill.
यस।
उसको तो वो पूर्ति कर सकता है। मैं पायलट बनना चाहता हूं और मुझे कुछ पता नहीं, मेरे पास इतने साधन नहीं है कि उस, मैं कभी जाके जो है किसी तरीके से जो उसके जो कॉस्टिंग है, उसकी जो वो पूरी चीज़ें मैं पूरी कर सकूं या मैं अपनी ट्रेनिंग ले सकूं, मेरे पास वो संसाधन नहीं मौजूद है, तो ऐसे सपने देखने से फायदा नहीं।
वो ट्रेनिंग ट्रेनिंग पूरी करूँ।
हमें सपनों को कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल एंडेड होना पड़ेगा और ये बात बच्चे के साथ काउंसिल करना पड़ता है, बच्चे को काउंसिल करना पड़ता है, समझाना पड़ता है और खुद भी समझना पड़ता है। तो उससे जुड़ी हुई कुछ लाइन हम लोग ले सकते हैं। जो बच्चा पायलट नहीं बन सकता वो कम से कम कुछ नहीं तो एरो मॉडलिंग में जा सकता है, वो आ, आपके एविएशन मैनेजमेंट में जा सकता है, वो आ, जो जिसको आप लोग कहते हैं कि इन हाउस, हाँ हाँ
यस। इंजीनियरिंग में एक इंजीनियरिंग में स्मार्ट मैन्युफैक्चरिंग है जो कि आपकी यही जो मॉडलिंग है इसके ऊपर है।
बिल्कुल, ड्रोन्स, ड्रोन टेक्नोलॉजी चल रहा है, एआई चल रहा है, उसके ऊपर काम कर सकता है।
ड्रोन टेक्नोलॉजी है।
तो जुड़े हुए एंसिलरी इंडस्ट्रीज बहुत सारी हैं जिसमें वो जा सकता है। तो पूरा पूरी मायूस होने की भी आवश्यकता नहीं है और उसकी जो इंटरेस्ट होता है वो भी पूरा होता है।
यस।
तो ये बहुत जरूरी है कि एक बच्चे को समझना।
यस।
और अब आप पूछेंगे कि भाई एज कौन सी होगी?
अच्छा, हम लोग सोचते हैं कि टेंथ इलेवेंथ में आके जो है टेंथ के बाद बच्चे को स्ट्रीम, टेंथ के बाद बच्चा स्ट्रीम चूज करता है, करियर नहीं चूज करता है।
Career नहीं।
टेंथ के बाद एक्चुअली वो स्टेप शुरू हो जाता है जहां पे आप देखते हैं कि अच्छा अगर मेडिकल पढ़ाना है तो भैया उसको बायो साइड में रखना पड़ेगा, अच्छा इंजीनियरिंग करना है तो उसको मैथ साइड में रखना पड़ेगा।
Yes.
तो इतनी गाइडेंस तो मिल जाती है। So it is basically I think from class eighth और नाइन्थ जहां पे आपको उस बच्चे को एक्चुअली समझना पड़ेगा कि बच्चा साइंस साइड का हो सकता है कि उसका आर्ट में ज्यादा अच्छा, अ, इंटरेस्ट हो सकता है, ये आपको समझना पड़ेगा और तब बच्चे को आपको गाइड करना है।
Eighth onwards, yes. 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 और आई थिंक एक जो काउंसलर है या फिर जो स्कूल में उसका जो टीचर है वही बहुत अच्छे से नर्चर करके उसका ये इंटरेस्ट समझ सकता है एंड उसी के अकॉर्डिंग उसको एट्थ ऑनवर्ड्स गाइडेंस देना चाहिए।
जी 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 जी।
तो आई थिंक शुभांकर जी, इन्हीं सब बातों को ध्यान रखते हुए, क्योंकि हम लोग लगातार स्कूल्स में विजिट करते रहे और इसी सब चीज़ों के वजह से हम लोगों ने एक प्रोग्राम का ऑलरेडी अनाउंसमेंट कर दिया है और, अ, आई थिंक, uh, बच्चों को अब धीरे-धीरे पता भी चल रहा है, तो क्यों ना आप ही के थ्रू हम लोगों को बताएं कि ये प्रोग्राम है क्या।
अ, शिमुल, शायद आप सीईपी के बारे में बात कर रही हैं जो कि Career Enhancement Program है। जी हाँ दोस्तों, ये जो, अ, हमने पहले कार्यक्रम शुरू किया था Career Couch with Shubhankar, आज जैसा कि शिमुल ने बताया डेढ़ साल से ये प्रोग्राम चलता आ रहा है और एक वक्त आया जब हमने एक संस्थागत तरीके से, अ, कार्यक्रम को आगे बढ़ाया और नाम रखा Career Couch Guru, जिसके सेंटर्स आने लगे। आज हम दो तीन शहरों में हमने इसका प्रोग्राम शुरू किया है और उस एकेडमी के थ्रू से या इस एकेडमिक प्रोग्राम के थ्रू से हमने सीईपी एक प्रोग्राम डिजाइन किया, that is called Career Enhancement Program. यानी वो प्रोग्राम, वो कार्यक्रम जिसकी वजह से जो आपका उद्यम हो, जो आपका इंटरेस्ट हो, जो आपका सिलेक्टेड लाइन हो या जो अपॉर्चुनिटीज आपके सामने दिख च-, दिख सकती हैं, वो प्रॉपर काउंसिल करके आपके साथ बैठ करके एक अगर करियर डिजाइन होता है, then we start fulfilling the gaps.
Yes.
एक दीवार जो होती है उसमें कई ईंटें होते हैं, लेकिन उसका लोड डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा होता है कि अगर बीच में से कोई एक ईंटा अगर आप सरका भी लें तो दीवार गिरती नहीं है, ढहती नहीं है। यही लॉजिक हम करियर के साथ क्यों नहीं लगाते हैं कि बाई चांस कुछ अगर कमी रह गई कोई बात नहीं, बच्चा फिर भी उसको कहीं ना कहीं से लोड को संभाल ले जाएगा और एक सक्सेसफुल करियर तक पहुंच जाएगा। परफेक्ट दीवार दोस्तों करियर के मामले में मैंने तो नहीं देखा, नहीं होती कोई चीज एकदम परफेक्टली, एक वो एक वो एक हाइपोथेटिक कंडीशन होगा। लेकिन एक चीज बहुत अनिवार्य है, ये जो हम लोग फिनिशिंग स्कूल कहते हैं, एक्चुअली मुझे इस बात से थोड़ी सी तकलीफ होती है कि फिनिशिंग स्कूल को हम कहते हैं जब बिल्कुल सब खत्म हो चुका है, आप ग्रेजुएशन कर चुके सब कुछ, तब हम सीखने जा रहे हैं soft skills.
लास्ट में। जी।
Basically the soft skills should come from very early, right from the elementary stage, वहां से सीखना जरूरी है।
definitely डेफिनेटली और इस चीज़ को हमने तब समझा जबकि जब हम जाते हैं स्टूडेंट्स डिफरेंट डिफरेंट स्कूल्स में अ, जब हम सेशंस लेने जाते हैं और जब हम बच्चों से सिर्फ इतना सा सवाल पूछते हैं कि उनका रुझान किस चीज़ में है, आई थिंक उस समय बच्चे एक दूसरे को देखने लग जाते हैं एंड बहुत हाँ जी, कंफ्यूजन दिखा होगा।
जी जी एग्जैक्टली। <laughs> जी, कंफ्यूजन दिखा होगा आपको।
एंड मज़े की बात है, बहुत बड़े से बड़े स्कूल में भी जाके आई थिंक एक बहुत इजी जिसके ऊपर पूरी ज़िंदगी है वो है करियर।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है,
आई थिंक वो करियर की स्पेलिंग तक बच्चों को ठीक से नहीं आती।
एग्जैक्टली, बिल्कुल सही कहा शिमुल। और अ, मैंने जहां जहां जिन स्कूलों में मैंने आपके साथ विजिट किया, कई ऐसे स्कूल कॉलेजेस में हम गए, यहाँ तक कि दोस्तों कुछ डिग्री कॉलेजेस में, मैं आपको बता दूं बहुत दुख होता है जब देखता हूं कि करियर का बेसिक स्पेलिंग नहीं पता।
यस
बिल्कुल आपने सही कही ये बात। इसके साथ साथ सिर्फ बात स्पेलिंग की नहीं है। जो बच्चा मेडिकल करना चाहता है, थोड़ा सा सोचिएगा दोस्तों, NEET में बैठाने से पहले लोग ये तो कह देते हैं कि भाई उसको पीसीबी उसको पढ़ना है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, इंग्लिश के बारे में नहीं सोचते। दोस्तों जब आप, अ, आप मेडिकल पढ़ने जाएंगे, ज्यादातर जो टर्मिनोलॉजी है वो इंग्लिश में होने वाली है। अगर आप इंग्लिश की स्पेलिंग नहीं पिक कर पाएंगे, पंक्चुएशन मार्क्स नहीं समझ पाएंगे, उसका जो, अ, इंटोनेशन है वो नहीं समझ पाएंगे, तो आप एक रोग का या एक दवाई का नाम जो है वो कभी सही तरीके से प्रोनाउंस ही नहीं कर पाएंगे, और इसकी वजह से दिक्कत और मशक्कत आपकी बढ़ सकती है जब आप मेडिकल करना शुरू करेंगे या जो कोर्स में जब आप रहेंगे। NEET में तो आप किसी तरीके से हो सकता है काट ले जाएं, लेकिन दिक्कत शुरू होती है once you land up doing MBBS, once you land up doing something which is completely related to the terminology of medical terms. तो लैंग्वेज के ऊपर कोई बात नहीं करता शिमुल, और ये बहुत दुख की बात है।
यस
मैंने कई बड़े स्कूल और ऑर्गेनाइजेशंस में देखा जहां बच्चे अंग्रेजी बोल बहुत अच्छा ले रहे हैं, लेकिन उनकी रिटन इंग्लिश अच्छी नहीं है, या उनकी रिटन इंग्लिश तो ठीक ठाक है लेकिन बोलने से कतरा रहे हैं, घबरा रहे हैं, और वो बच्चे कहीं ना कहीं स्टैमरिंग डेवलप कर लेते हैं, स्टैमर करते हैं।
यस, लोगों के सामने आते ही, जैसे कि हम उनके लिए स्ट्रेंजर हैं, हम जब उनके सामने जाते हैं तो वो नहीं, स्पीच नहीं निकलती है।
बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है। और बात सिर्फ स्टैमरिंग सिर्फ इंग्लिश की बात नहीं है, या हिंदी भी वही है ना, हिंदी सही हो और ना अंग्रेजी सही हो तो भाई आगे चल के मशक्कत तो करनी पड़ेगी।
यस।
तो language definitely is a very important point and one should take care of it. Number two is the basic etiquettes.
सर अगर मैं किसी को हेलो कहूं, मुस्कुरा के नमस्ते बोलूं, इसके लिए कौन सा ग्रेजुएशन करना है आपको, कौन सा मेट्रिकुलेशन पढ़ना है? एक मुस्कुरा के हेलो ही तो बोलना है। लेकिन वो जो इनिशिएटिव होता है वो बच्चों में आज कमी दिखाई देती है। बच्चे घबराते हैं, अगर अकेले में छोड़ दीजिए, कोई एक बच्चा, कोई आपके घर में अगर कोई नया गेस्ट आता है तो माता पिता को एक बड़े एज तक उनको बोलना पड़ता है, बेटा ये ये है, नमस्ते करो।
हाँ।
ये जो बात है नमस्ते करो की जरूरत क्यों पड़ती है? क्यों ना बच्चे को हम वैसी शिक्षा दें जब बच्चा खुद से करे, इनिशिएटिव ले, खुद से वो आइस ब्रेकिंग का ये ले, ये बच्चा जो है आगे चल के एक सोशल बीइंग, एक सक्सेसफुल सोशल बीइंग बनेगा। और ये आज के दिन की एक बहुत बड़ी दरकार है जिसको हम लोग नकार रहे हैं, उसकी तरफ हम ध्यान नहीं दे रहे हैं।
जी हाँ, बिल्कुल। तो इन्हीं सब चीज़ों को देखते हुए हम लोगों ने ये Career Enhancement Program बहुत ही अच्छे से एक लॉन्ग टर्म प्लानिंग के साथ इस चीज़ को हमने डेवलप किया, जिसमें कि सॉफ्ट स्किल्स तो है ही, सॉफ्ट स्किल्स के साथ साथ पर्सनालिटी डेवलपमेंट, कैसे दूसरों के साथ बात किया जाए, पर्सनल इंटरव्यू में कैसे बैठा जाए, जो कि हाँ जी, जो कि इलेवेंथ ट्वेल्थ ऑनवर्ड्स के लिए है।
बिल्कुल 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 एग्जैक्टली एग्जैक्टली।
और इसी तरीके से
नहीं शिमुल, सॉरी मैं बीच में काट रहा हूं आपको, ये इलेवन ट्वेल्थ नहीं, मैं फिर से आपसे कह रहा हूं, ये एक्चुअली हमारा कार्यक्रम एट नाइन से शुरू हो जाना है। क्योंकि जिस बच्चे को पर्सनैलिटी क्या होती है साहब, पर्सनैलिटी मतलब एक ऐसी क्वालिटी आपके अंदर हो, आप सबकी एक अपनी इंडिविजुअलिटी होती है, राइट? आपका एक जो है अपना एक व्यक्तित्व होता है। वो व्यक्तित्व है क्या? व्यक्तित्व ये है कि जब बहुत सारे लोग बैठे हों और आपके जाने के बाद, वहां से निकलने के बाद भी जब आपके बारे में जो चर्चा पीठ पीछे होती है या जो छवि आप पीछे छोड़ जाते हैं, वो आपका व्यक्तित्व है। वो जो मुस्कुरा के आपने बोला, वो जो आप जिस अंदाज से आप बैठे, जिस तरीके से आपने दो बातें की, वो जो मुस्कुरा के थोड़ी सी बात आपने दो लोगों से कह दी, वो आपका व्यक्तित्व है, वही पीछे छूट के चलाता है। आप बड़े से बड़े क्राउड में बैठे हैं, किसी महफिल में बैठे हैं, वो कहते हैं ना महफिल में छाप छोड़ गए साहब, आप आए थे और महफिल जमा के चले गए। महफिल जमाने की जो बात होती है, ये जो अदायगी होती है, यही सब चीजें जो है सॉफ्ट स्किल्स, हम लोग कहते तो हैं सॉफ्ट स्किल्स, उसको समझते नहीं है। इसके लिए बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं चाहिए, इसको अपने रोजमर्रा की जिंदगी में ढालने की आवश्यकता है। पढ़ लेते हैं, लिख लेते हैं, बोलना कैसे है इसके लिए हमें सोचना पड़ता है। लेकिन अगर कोई चीज अगर आपके अंदर, अगर वो आपका व्यक्तित्व का हिस्सा हो जाएगा तो आप सोच के नहीं करेंगे, वो ऑटोमेटिकली सामने आएगा। और यही बात को हम सीईपी में बहुत बड़े तरीके से लाते हैं। इसके अलावा एक और चीज है, that is confidence building.
Yes,
Now what is confidence building? दोस्तों, जब हम लोग स्टूडियो में बैठते हैं या कुछ ऐसी जगह पे बैठते हैं जहां पे कि लोग कम और आर्टिफिशियल कुछ चीज, जैसे आज भी मैं कैमरा से बात कर रहा हूं तो कैमरे के माध्यम से मैं शायद लाखों की जन, जनता को मैं टारगेट कर सकता हूं, उनको एड्रेस कर सकता हूं। तो दिमाग में ये बात होनी चाहिए कि जब मैं बात कर रहा हूं तो बेसिकली मैं लेंस से नहीं, मैं लाखों की जनता से बात कर रहा हूं।
तब क्या होगा, आपको पता रहेगा कि जो कंटेंट आप बोल रहे हैं, जो कंटेंट आपके दिमाग में है, उसको सजा के ऐसे कैसे बोला जाए कि सामने वाला उसको पूरी तरीके से अडेप्ट कर सके, अब्जॉर्ब कर सके, एक्सेप्ट कर सके।
ऐसे लगे कि आप उन्हीं से बात कर रहे हैं इंडिविजुअल लेवल।
एग्जैक्टली, एग्जैक्टली। और यही चीज जब आप इंटरव्यू में जाते हैं तो सोचना पड़ता है, क्योंकि जितने आपके, अ, आगे चल के जो हायर इंटरव्यूज होते हैं उसमें आप देखेंगे लाइन करके जो है पांच छह इंटरव्यूअर्स बैठे रहते हैं। बच्चा अंदर जाता है, जैसे ही पांच इंटरव्यूअर्स एकदम गंभीर तरीके से सामने देखते हैं, उसको देख के बच्चा घबरा जाता है। लेकिन जो समझदार बच्चा है, जिसकी कॉन्फिडेंस लेवल हाई है, वहीं से मुस्कुरा के कहेगा हेलो सर, हेलो मैम, और वो सबकी तरफ देखता है। ऐसा नहीं वो एक तरफ देख रहा है, उसकी नजर हर किसी को, ये जो नजर से सबको कांटेक्ट किया तो कनेक्ट करते हुए बता दिया कि भाई मैंने आप सबको, मैंने इंडिविजुअली मैं आपको विश कर रहा हूं। बोला एक बार, देखा सबको। ये छोटे-छोटे टेक्निक्स, ये छोटी-छोटी चीजें, एक साथ कहीं खाना खाने बैठे हैं और पता होना चाहिए फोर्क में और नाइफ राइट में, वो जो कट करने का तरीका है, वो जो मुस्कुरा के आप बैठे, वो जो हल्के से आपने नैपकिन को नीचे डाला, ये जो एटिकेट्स हैं, ये जो टेबल मैनर्स हैं, टेबल मैनर्स उस समय सबसे पहले आपने अपने गेस्ट को ऑफर किया, सर प्लीज पहले। और ये तो मैं लखनऊ से हूं और मुझे बड़ा गर्व होता है साहब कि तहजीब जिसको कहते हैं, जो तमीज़ जिसको कहते हैं, जो शिष्टाचार जिसको हिंदी में कहते हैं, वो हमारे अंदर तो शुरू से डेवलप था। इसको बाहर में जब अंग्रेज आए तो उन्होंने भी इस बात को सीखा और ये शब्द जो तहजीब है वो लखनऊ से निकल के देश दुनिया में घुमा। दोस्तों इसी को थोड़ा अच्छे से इसको प्रैक्टिस कर लेने की बात है और इसको जितना अच्छा प्रैक्टिस करेंगे आप देखेंगे कोई ऐसा इंटरव्यू नहीं जाएगा जहां पे आप अपना व्यक्तित्व कम से कम, बाकी चीजें जो आपको आती है नहीं आती है वो तो आपके बात करने से पता चलेगा, लेकिन व्यक्तित्व आपका वो आपका वहां पे बन जाएगा।
जी हाँ। जी हाँ शुभांकर जी, और एक बहुत ही और इम्पोर्टेंट स्किल के बारे में हम बात करेंगे जिसके ऊपर हम लोगों ने काफ़ी काम किया है, वो है लिसनिंग स्किल्स।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
एक बहुत ही इजी एंड स्मार्ट गेम के साथ आपने उसको बताया कि कैसे एक सेंटेंस का पांच या छह मतलब निकलता है, है ना?
<laughs>
तो बच्चों की जो, हाँ जी बिल्कुल, क्योंकि बच्चे अक्सर जो है कुछ चीज़ें हैं जो गेम्स के माध्यम से भी सीख लेते हैं, तो इसी तरीके से आपने बहुत ही खूबसूरती के साथ उनको बताया कि listening skill why is it so important.
जैसे आपने अभी बताया लिसनिंग स्किल्स, बिल्कुल ऑब्जर्वेशन और लिसनिंग जो है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अभी जैसे आपने एक प्रश्न बोला, मैंने उस प्रश्न को जब ध्यान से सुना तो मैंने पीछे से अपने दिमाग में तुरंत चलाना शुरू किया कि अच्छा उसका आंसर ऐसा होना चाहिए, उसका उत्तर ऐसा होना चाहिए। लेकिन अगर मैं उस बात को सुनूं ही ना तो मेरे आंसर्स क्या होंगे, मेरे रिप्लाईज क्या होंगे, वो बिल्कुल अनऑर्गेनाइज्ड होंगे, वो बिल्कुल आ, आ, कभी मैं कुछ जवाब देने की कोशिश करूंगा, क्योंकि जवाब देना है इस वजह से सिर्फ जवाब दूंगा, answer for the sake of replying, that's it. लेकिन दोस्तों जिंदगी में अगर आपको सक्सेसफुल होना है, अगर आप एक पेपर, क्वेश्चन पेपर को देते हैं, तो अगर क्वेश्चन को अगर ठीक से नहीं पढ़ा तो आप आंसर भी ठीक से नहीं दे सकते। सिमिलरली अगर आपने क्लास में ठीक से टीचर को ऑब्जर्व नहीं किया या ठीक से ध्यान देके उनको सुना नहीं, तो आपको बाद में रटंती विद्या पर ज्यादा निर्भर होना पड़ेगा। और होता यही है, होता यही है कि जैसे हम लोगों ने, हम लोग, अ, कुछ स्कूल्स कॉलेजेस में जाते हैं शिमुल, ये ज़्यादातर आप करते हैं एक्चुअली। अ, हम लोगों ने एक आइडिया डेवलप किया, वहाँ पे हम लोग एक गेम खेलते हैं। गेम में क्या होता है कि हम लोग एक कुछ सेट ऑफ कमांड्स बच्चों को देते हैं, बच्चों को उस कमांड को फॉलो करना पड़ता है only after we have said a particular sentence. हम लोग कहते हैं कि जैसे हम लोग कहते हैं आर काउंसलर सेज, जब हम कहेंगे तभी आपको ये काम करना है। फिर हम धीमे से कहते हैं अच्छा सब खड़े हो जाओ, सब लोग खड़े हो जाते हैं। आर काउंसलर सेज तो बोला ही नहीं, खेल शुरू ही नहीं हुआ, और लोग खेल में शामिल होने लग जाते हैं। ज्यादातर ये हम लोगों ने देखा कि हम लोगों ने ये छोटे क्लास से लेके हमने सीनियर क्लासेस तक किया और 90% केसेस में बच्चे फेल हुए, क्योंकि
और अगर फेल नहीं भी होते हैं तो क्या होता है, जो नहीं करता है उसको भी फॉलो किया जाता
हाँ, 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 बिल्कुल सही कहा आपने, <laughs> बिल्कुल सही बात है शिमुल।
है, भेड़ चाल।
ये बहुत मजेदार चीज है। कुछ जगहों पे बच्चे जिन्होंने ठीक से फॉलो किया होता है वो फिर भेड़ चाल में चलते हैं। जब दूसरे को गलती करते देखते तो सोचते कि ये सही होगा। अच्छा, एक बात और इस बात से समझ में आती है कि हर चीज जो भीड़ करे वो सही नहीं होती।
बिल्कुल।
और ये बात अगर हम लोग को आज समझ में आ जाए ना, विश्वास मानिए आधे से ज्यादा दंगे होने बंद हो जाएँगे। जब आपको दिमाग में ये रहेगा कि जो भीड़ होती है उसमें सर तो ढेर सारे होते हैं, बुद्धि थोड़ी भी नहीं होती। बुद्धि आपके इंडिविजुअल कैपेसिटी में होती है। आप अगर सोचो कि जो भीड़ जो कर रहा है क्या वो सही है कि नहीं है, अगर पूरी भीड़ जो है गलत दिशा में जा रही है तो जरूरी है कि आप भी उसके पीछे पीछे जाओ। नहीं, आप अपना करो ना बाबा। लेकिन ये बात हम लोग नहीं समझते क्योंकि हम लोग ऑब्जर्व नहीं कर रहे हैं और हम लोग ठीक से सुन नहीं रहे हैं।
जी हाँ, तो ये तो इसीलिए हम लोग थिंकिंग एबिलिटी के ऊपर भी उतना ही ध्यान रखते हैं।
एग्जैक्टली, थिंकिंग एबिलिटी, थिंकिंग एबिलिटी क्या है, ये और एक मजेदार चीज है। थिंकिंग एबिलिटी में कुछ हम लोग ऐसे कंडीशंस डालते हैं, कुछ प्री कंडीशंस ऐसा सेट कर देते हैं जिसमें हम लोग लॉजिकल एप्टीट्यूड चेक करते हैं कि लॉजिकली बंदा क्या करेगा। एक सिचुएशन है, सोचिए कहीं पे, अ, बच्चा जो है, एक उसके पास एक रस्सी है, एक पटरा है और एक ये है, और सामने की तरफ एक हर्डल है, उसको पार करना है। ये दोस्तों, ये हम लोग कुछ आउट ऑफ द बॉक्स नहीं ला रहे हैं, हम लोग अलग-अलग एग्जामिनेशन, अलग-अलग टेस्ट के माध्यम से ला रहे हैं। एनडीए में इस प्रकार के जो लॉजिकल टेस्ट होती है ये होती आई हैं। We are not doing anything alone. ये हम लोग कोई चीज, मैं आपको ये बिल्कुल क्लेम नहीं कर रहा हूं कि हम कुछ अलग कर रहे हैं, लेकिन हमने अपने टेस्ट को इस तरीके से बनाया है। टेस्टिंग बहुत ज्यादा जरूरी है। टेस्टिंग हमको हमेशा बताती है कि हम किस स्टेज पे खड़े हैं, हमें और कितना वर्कआउट की जरूरत है।
यस,
इसलिए सीईपी में एक मजबूत चीज ये भी है, वो है कंटिन्यूअस टेस्टिंग।
यस,
यानी आपकी जो हैंड होल्डिंग क्लास 8 में शुरू हो रही है तो वो हमेशा जब तक आपका करियर शुरू ना हो, आप अपनी टेस्टिंग, अलग-अलग प्रकार की टेस्टिंग होती है, एकेडमिकली भी होती है, नॉन एकेडमिकली भी होती है, आप उसको लॉजिकल एप्टीट्यूड भी टेस्ट कर सकते हैं, साइकोमेट्रिक टेस्ट जिससे आपके साइकोलॉजिकल कंडीशंस, उसकी जो प्रियम्स है वो आपको कम से कम पता चलती चली जाए, और इसके ऊपर हम लोग मेहनत कर रहे हैं।
लास्ट तक। यस,
तो दोस्तों, CEP is not only about soft skill, it is not only about giving tests, it is not only about developing listening ability, it is not only about, uh, thinking ability, it is not only about your personality development. This is a wholesome thing and I think it is very important for each and every college.
wholesome.
हर एक इंस्टीट्यूशन में, हर एक विद्यालय में ये बचपन से होना चाहिए, ताकि बड़े होके कुछ ज्यादा कोशिश ना करनी पड़े। वो जो चीज है वो आपकी सिस्टम, आपका जो इकोसिस्टम है, आपका जो बायोलॉजिकल सिस्टम है, उसको अडेप्ट कर चुका है, आपका बायोलॉजिकल क्लॉक उस बात को अडॉप्ट कर ले।
जी हाँ।
यही एक कोशिश है कि career enhancement program becomes a part of your life rather than किसी चीज को हम आर्टिफिशियली अगर हम करें, अगर वो नेचुरली आपके अंदर आ जाए तो कितना नेचुरल होगा।
जी हाँ, बिल्कुल। इसी के लिए जो शुभांकर जी ने बताया कि हम लोग एट्थ या नाइन्थ क्लास ऑनवर्ड्स ये career enhancements program, enhancement program जो कि सीईपी ऑलरेडी ये इंट्रोड्यूस हो चुका है और बच्चे ऑलरेडी हमारे बैचेस स्टार्ट कर चुके हैं, जिसमें कि आई थिंक ये जो एक wholesome education और holistic development मैं इसको बोलूँगी कि किस तरीके से बहुत ही खूबसूरती के साथ एक्टिविटी बेस्ड ये एक लर्निंग होगी जो कि फोर्सफुली नहीं होगा, राइट शुभांकर जी?
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। शिमुल, मैं एक बात मैं कहना भूल गया, मैं बिल्कुल उस विद्यालय का मैं नाम भी लूँगा, हालाँकि मैं ऐसा करता नहीं हूँ, लेकिन मैं नाम लूँगा, वो है बाबा गुरुकुल। दोस्तों, एक बात बहुत अच्छी लगी मुझे, मैं, अ, ये बाराबंकी में एक स्कूल है, बहुत बड़ा स्कूल नहीं है, लेकिन मुझे जो बात अच्छी लगी कि कुछ विद्यालय ऐसे हैं जिन्होंने सिर्फ नाम में गुरुकुल नहीं, उन्होंने गुरुकुल शिक्षा की भी जो पद्धति है जो कि ट्रेडिशनल था, लेकिन उसको सोचा है, उसके ऊपर काम किया है और कोशिश किया कि उसको हम लोग डेवलप करें। गुरुकुल का जब हम लोग नाम सुनते हैं तो हम लोग सोचते हैं कि वो जो, अ, हमारी पौराणिक जो, अ, जो शिक्षा प्रणाली थी, कहीं ना कहीं हम उसको लागू कर रहे हैं।
Yes,
ये गलत सोच है। हर पुरानी चीज बुरी नहीं होती है। न्यू एजुकेशन पॉलिसी कोई ऐसा चीज आपको लाके नहीं थमा रहा है जो बिल्कुल ही कोई, अ, एक कोई नई इजाद हो, नहीं, उसमें कुछ लॉजिकली चेंजेस लाए गए, लेकिन शिक्षा प्रणाली तो ले दे के वही रहती है। अब जो चीज है, गुरुकुल में एक ओपन एयर एटमॉस्फेयर एक क्रिएट किया जाता था, बच्चे जो आते थे धूप में भी खेलते थे, वो छांव अंदर से भी चलते थे। गुरु वाला जो एक टेंडेंसी था कि गुरु को पहले मित्र भी माना जाता था। आप रामायण महाभारत के अगर एपिसोड देखें तो आपने देखा होगा उसमें जो ऋषि मुनि होते थे, जो गुरु होते थे, बाकायदा जिनको हम भगवान कहते हैं, भगवान श्री कृष्ण, भगवान राम, इनको भी पढ़ने के लिए गुरुकुल भेजा गया था।
yes,
तो शिक्षा का जो इम्पोर्टेंस है, उसका जो महत्व है, वो तो हमारे जो, अ, जो महाग्रंथ हैं उनमें भी ये, ये मौजूद है।
अब सोचिए, उस समय आपने देखा होगा कि गुरु जो है, एक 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 छात्र जो है जब वो परेशान होता था, जीवन की भी किसी समस्या से परेशान होता था, तो उसमें दिखाया जाता था कि बाकायदा वो जाके अपने गुरु से इसके बारे में चर्चा करते थे और गुरु बताते थे उनको ऐसा करना चाहिए, ऐसा नहीं करना चाहिए। आज के दिन में दोस्तों क्या ये हो पाता है? आज बच्चे अपने टीचर से, अपने क्लास टीचर से बात करने से डरते हैं और शायद इसी वजह से अचानक ये ट्यूशन बिजनेस, ये आउट ऑफ स्कूल एजुकेशन इतना ज्यादा डेवलप हुआ। बाबा गुरुकुल ने ये एक अच्छा कंसेप्ट हमारा तुरंत उन्होंने वेलकम किया, उन्होंने इस बारे में हमारे साथ चर्चा की। उसमें श्री रवि सिंह जी वहाँ के प्रिंसिपल हैं, हरपाल सिंह जी जो वहाँ के मैनेजर हैं, उन्होंने हमारे साथ, हम लोगों ने एक, एक कोलैबोरेटिव एक वो तैयार किया और डिसाइड किया कि नहीं सीईपी को पहले हम लोग सीईपी टेंथ के माध्यम से चला रहे, तो उन्होंने कहा कि नहीं और थोड़ा नीचे से करते हैं, तो हम लोगों ने क्लास एट से शुरू किया। हम लोग कोशिश तो हर जगह करते हैं, कई बड़े ब्रांड्स के पास गए, लेकिन कोई भी ब्रांड बहुत छोटे क्लासेस से उनको ये दरकार नहीं महसूस होता कि वहां पे भी basically you need soft skills, you need your career enhancement program from that level, but yes you do. और ये बात बाबा गुरुकुल ने बहुत खूबसूरती से वहां से चालू की, जिसकी मैं बहुत तारीफ करता हूं। मैंने वहां देखा है कि बाहर आर्चरी का क्लास चल रहा था, नेशनल चैंपियंस वहां से निकले हैं साहब। मैं यहाँ पे प्रमोट करने नहीं बैठा हूं, ये एडवर्टीजमेंट नहीं चल रहा है, लेकिन एक अच्छी बात को शायद बताना चाहिए कि वहां पे मैंने आर्चरी की प्रैक्टिस के लिए मैंने देखा, मैंने देखा पांच-पांच लाख के इक्विपमेंट्स रखे हुए हैं जो वहां पे बाकायदा आर्चरी की प्रैक्टिसेस चलती हैं, क्लासेस चलती हैं, कोचिंग हो रही है। ये अच्छी बात है और ऐसी चीजों का प्रोत्साहन होनी चाहिए और तब जाके आप आगे बढ़ेंगे।
जी बिल्कुल। जी।
स्कूल्स कॉलेजेस को सिर्फ और सिर्फ आंख मूंद करके गवर्नमेंट की लाई हुई पॉलिसीज को ही चलाने की जरूरत नहीं है। अगर उनके खुद के एप्टीट्यूड में कुछ नई ऐसे कुछ रिफॉर्म्स हैं तो बिल्कुल उन रिफॉर्म्स को डालना चाहिए। इससे बच्चे की जिंदगी में बदलाव आएगा। बच्चा शुरू से जो है वो एक wholesome education के साथ बड़ा होगा, उसकी, उसकी जो परवरिश होगी वो बाकी बच्चों से हमेशा अलग होगी।
जी हाँ, बिल्कुल। अलग होगी। एक जो लीडरशिप स्किल हम लोग ढूंढते हैं, मे बी इंटरव्यूअर जो बाद में ढूंढता है, तो आई थिंक बचपन से ही उसको वो, यस बिल्कुल।
जी बिल्कुल वो डेवलप किया रहेगा। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सही बात है।
तो जी हाँ शुभांकर जी, आई थिंक uh, मैं ये तो नहीं पूछूंगी कैसा लगा आपको, क्योंकि हमें पता है कि हमारा ये जो आज का शो है ये डेडिकेटेड है हमारे स्टूडेंट्स और पेरेंट्स के लिए भी। तो जी हाँ, स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स, आप दोनों से हम यही बात करना चाहते हैं कि क्यों ये Career Enhancement Program, क्यों ये इतना इम्पॉर्टेंट है हर एक बच्चे के लिए। तो इसी के साथ हम लोग आज का ये एपिसोड यहीं पे समाप्त करते हैं। और आई थिंक मैं आपको एक और न्यूज़ देती हूँ कि नेक्स्ट एपिसोड में हम लोग कुछ ऐसे ही स्टूडेंट्स के ऊपर ही बात करेंगे। एक बच्चा ही बोलूँगी, जब वो बच्चा था, जब उसने NEET की तैयारी की थी तब वो बच्चा ही था, लेकिन धीरे-धीरे वो बच्चा किस तरीके से मेहनत करके NEET का प्रिपरेशन खुद से करके आगे बढ़ा और लखनऊ शहर का नाम रोशन किया। जी हाँ, वो वन ऑफ द टॉपर्स रहे और आज वो राम मनोहर लोहिया मेडिकल कॉलेज में वो अपनी आगे की पढ़ाई पूरी कर रहे हैं। He is a doctor now. तो जी हाँ, नेक्स्ट एपिसोड में हम ज़रूर मिलते हैं।
बिल्कुल शिमुल, बहुत खूबसूरत।
जी, नेक्स्ट एपिसोड में हम मिलते हैं डॉक्टर शिवम के साथ NEET के ऊपर चर्चा करते हुए। तो Shubhankar ji, I think it's my pleasure to end the show today. Thank you so much.
Thank you Shimul. And हाँ दोस्तों, बिल्कुल इस प्रकार के एपिसोड्स को हमेशा प्लीज़ आप लोग जरूर देखा करें, क्योंकि अभी जो, अ, डॉक्टर शिवम के बारे में बताया वो अभी उन्होंने NEET, अ, पीजी NEET में उन्होंने, अ, टॉप किया है सिटी लेवल पर, बहुत बड़ी बात है। तो उनकी प्रिपरेशन कैसे रही उससे आप लोग सीख सकते हैं। तो जो NEET एस्पिरेंट्स हैं वो इससे कई बातों को लेंगे, इसमें से कई ऐसे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट होंगी जिसको आप अपने लाइफ में फॉलो करके कुछ नया ला सकते हैं। Thank you.
तो जी हाँ, देखते रहिए Career Couch with Shubhankar every Sunday 9 PM only on Prime TV. Till then take care, bye bye.